नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों मुझे पता है कि आपको पेशों के लिए कर बहुत ज़्यादा दिक्कत जहलने पड़ रही है पेशों की शमश्या आपकी जूनकाल में लागातार बढ़ती ही जा रही है जिनकाल में आपको कोई इशा मोकार नहीं मिल पा रहा है जिनसे आप पेशों को अर्जित कर सके जिनसे आप अपने जिनकाल को अच्छी तरिके से शम्हाल सके जो कि हर एक इंसान की चाहद होती है वे शबी चीजों को आप प्राप्त कर सके जिया दोसों तो दोसों हम आप शबी को बता दें कि आज की इस वीडियो को आप शुरूश लेकर अंत तक एक बार जरूर देख लेजिए जिया दोसों इतना पेशा आएगा कि शम्हाल नहीं पाओगे जिया दोसों लेकिन दोसों यहाश में आप इस बात को सोचेंगे कि पेशों की दिकत दाखेर किश को नहीं है दोसों पेशों के दिकत सब को है लेकिन दोसों सब में और आप में बहुत यदा फरक है और यह फरक को आप तब ही की शौच पाएंगे जब आप वीडियो को अंते तक देखेंगे जिया दोसों कि विडियो में हम आपके जुनकाल के श्रभशे बड़े मुल्मंत्र आपको देने वाले हैं जो कि दोस्तों आपकी जुनकाल में होना बहुत यह उख्शक है जिया दोसों कि दोस्तों अक्षर आ आपके शामने खड़े हो जाते हैं जिनके कारण आपके पेशे का जो होगा है वह होता ही रहता है दोस्तों हमारा आप शुबिशे विनमर निवदन रहेगा कि दोस्तों आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतर तक देखिएगा तब दोस्तों आपको इस बात का प मश्रबाद आप शुबी को प्राप्त होगा दोस्तों आप शुब बता दे कि पिछले शुमे में आपने सब चीजों को देखा है दोस्तों पिछले शुमे में आपने सुख भी देखा है जापर आपको अच्छी आनंद की अनुभुती भी है और पिछले शुमे आपने दुकल होगा वह बहुत ही बैतिन होगा और पेशे आपके पास जरूर आएंगे जिन पेशों के लिए अभी इस वक्त तडप रहे हैं एक शमय वह पेशों आपके भी पास जरूर आएगा जिया दोस्तों इसी चीजें आपके मन में चलती हैं और आपकी दिन के लिए बहुत जड़ा मेहनत भी करते हैं दिन रात एक करके आप उतने कारीयों में लगे रहते ही दोसों आप शिवा को बिता दे। कि चाहें आप कितने भी दुख में जलाता है क्योंको दोस्तों आप जो होते हैं अपने दुखों को किशी की सामने व्यक्त ही नहीं करते हैं जिनसे श्रावनेवालों को किशी परकार की खुशी हो जिया दोस्तों अपने शबी दुखों को आप अंदर ही दबा कर रखते हैं और चेहरी पर जो मुश्कराट रख लिखोति, आपके मन में कुछ ऐसे भी खौईश होती है, कुछ ऐसे भी जज़वा होता है कि आप अपने जिवयों में आपका जो भीован पशंद का रहे हैं, पर बैलाव या फिर भीड़ा, परवष्यस. दोसों आप उन्हें प्राप्त कर सकें, उन्हें हर चीज़ शुक को दे शकें, अपने मन पसंद चीज़ों को आप घरिश शकें, जे दोसों और आप उन शबी के लिए एक अलगी लेवल पर जाना चाहते हैं, अपने शमाज में हर छेतरों में आप शब से कुछ अलग करना च चाहते हैं, आपकी ख्वाहिश दोसरों से अलग होती है, उसे प्राप्त करने के लिए आप जीतोड मेहनत भी करते हैं, लेकिन दोस्तों हम आप शीज़ों को बता दें कि कभी कभार आपके जुनकाल में इसी घर्टना याती है, इसी पस्तिती खड़ा हो जाता है, कि दोस् दोसों श्रमने वाले के ख्वाहिश पर आप ध्यान देते हैं, जो भी आपके जुनकाल के घर परिवार के शतस हैं, उनके महत्पन जुमेदारियों को लेकर आप पीछे हर जाते हैं, कि नहीं हमें यहां कारे छोड़ दिने चाहिए, और इसे श्रमे में श्रमे की भी आपक पस्तति का श्रमन आप अभी कर रहे हैं, वो आपका मंजिल नहीं है, आप अपने जुन में अभी भी शंतुष नहीं है, आपके बहुती बड़े शपने हैं, बहुती बड़े इक्छाए हैं, आप बहुती उंचा तक जाना चाहते हैं, और आप लोग कोशिश करने में कोई को भी कसर नहीं छोड़ती, जितना आप प्रयास हो सकता है, जितना आप मेहनत कर सकते हैं, उतना आप मेहनत करते हैं, दोस्तों लेकिन आपको बता दें कि आपके जुनकाल में पेशों को लेकर जो तंगी है, कुछ ज़्यादा ही यहश में बढ़ गया है, पिछले शमय के दौरण आपके पास पेसे आते ते रहते ते, घर परवार अच्छा भी चलता था, लेकि दोस्तों कुछ ही महिनोंश यह आपकी जुनकाल में, कुछ ही शालोंश आपकी जुनकाल में एशा समय आ गया है, कि पेशों की जो अर्थिक दंग्या वो बढ़ गई है, महंगाई क आपकी जुनकाल में भी कष्टकारी इस्तियां उत्पन हो रही है, वो भी पेशों को लेकर, आपका पर्याश शफल नहीं हो पा रहा है, वह पेशों को लेकर, कि दोस्तों आज के इस युग में, हर जगा पेशों का नाम लगा हुआ है, जहां भी जाएंगे, तो पेशों क कि सबसे पहले मांग होती है, आप कोई भी है, इतने भी बड़े इंशान क्यों नहीं हो, सबसे पहले पेशे से ही लोग बात करते हैं, फिर आप शे बात करते हैं, इसको ब्रहां दोस्तों आपकी जुनकाल में और भी अशी घटनाएं घटित हो रही है, जो कि आपको सोचन जाए और उनके बारे में शुजने लगी, तो दोस्तों आपके आँखों में आशु भी आ जाते हैं, हम आप शुभी को बता दें, कि आपकी जो मंजिल है, वहाँ आपको आवशी मिलेगा, और दोस्तों वहाँ दूर नहीं है, वहाँ शुमे बहुत ही जद आने वाले हैं, आप शुभी को बता दें, कि इस महिने के बाद, आपके जुनकाल में करहों की चाल बदर रही है, शनी, शुक्र और गुरु की जो इस्तिती होगी, आपके लिए आपके लाग करम को दख्शा रहे हैं, और भगवान शुनिदेप तो न्याय की देवता है, जैंदोस्तों व मन में कोई छल नहीं होता, निस्चल भाव, निस्चल स्वार्थ का व्यक्ति, कभी भी इस बातों से नहीं डरते हैं, कि बगवान शुनिदेप, कुरूड देवता है, दोस्तों आपको बता दे कि बगवान शुनिदेप भले ही शत्रु गरह में आते हैं, लेकिन आप के जो भी महनत है, उनका परिणाम अब आपको बहुत जल्द पराप्त होने वाले हैं, जै दोस्तों आपको बदा आते कि गरहों की चाल में परिवर्टन आपके होने वाले हैं, आपके कुंडली में भी बहुत ये अच्छा बदला होगा, और दोस्तों यह भाग अब आपक कर रहे हैं दोस्तों वह आप बदलने वाले हैं और दोस्तों भागे बदलने के कारण आप शुभी की जुनकाल में बहुत शारी परिवर्तन होने वाले हैं जैसे कि दोस्तों शब्से पहले जुनकाल में आपको जो ज्यादा शमयशाय जहलने पड़ रहे हैं पेशों को लेकर तो दोसों वह पेशों को लेकर शुमशें आपकी दूर होने वाली है जो दोसों और इनके लिए आपको कुछ उपाय को भी करना चाहिए जो कि दोसों आगे वीडियो में बात करने वाले हैं तो दोसों इन बातों को भी आप ध्यांश जुने जो भी आपकी रुकाउटें बढ़ रही थी जिन में आपको नुक्षान उठाना पड़ रहा था दोस्तों अब उनमें भी गत्ती आने वाली है आपको बता दें कि केरियर की छेतर में आपको बड़ी अपरचुनिटी मिल सकते हैं लाब के मुके फिर शे आपके वहश्य में जिन में आपको नुक्षान हुए थे जिया दोस्तों शाथ हिसा दोस्तों आपको बताते कि घर परिवाल का महौल भी जो पिछले शमें बहुती बुरा चर रहा था दोस्तों अब वह धेरी धेरे शमाप्त होने वाले हैं आप शुकू बता दें कि पिछले शमें में आपके के दुश्मनों को भी अब शजा मिलने वाली है उनकी जुनकाल में भगवान शुन्देप का कहर तुटने वाला है ज्यदोसों और आपकी रास्ते में जो भी लोग कांटे बनते थे यह शुमेद दूर होने वाले ही और जुनकाल आपका बहुती श्वक्च और शुनहरा बनन के हैं आपकी बहुती हो जायेगा जरे दोसों आपको ब्रवाह जो बढोख भड़ बदर रही है जो आपकी बाग बदर रहे हैन्हें दोस्तों आपको षीं मिलेगा जे दोस्तों पेशों को लेकर शमेशाय तो खत्म होंगी शादी पारविल जो भी आपकी नौक जोंग चल रही थी दोस्तों उनमें भी यश्मे शुदार होगा शादे आपको बता दे कि बच्चों को लेकर आपको बहुत दोस्तों अब वक्त आ गया है कि फिर합니다 विश्वास मत करें कि यह बात भगवान श्रीकिष्ण नैं कही थी अपने गीता कि हमेश़ अपने दुश्मन को जो ही आपकी विरोधी है वह गलती करता है वह आपको धोखा देता है तुने माप करके एक बार अच्छे इंसान बन जाओ शमाज की निजरों में लेकिन दोबारा उन पर विश्वास करना तुमारा शबसी बड़ा बेवकूपी होगा जी अदोसों तो दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है कि जो विवक्ति आपको दोका दे चुके हैं उन पर आख मुंद कर यूँ कहें तो उनके शाथ रहने की भी आप कोई जरुत नहीं है कि दोस्तों जो शाप होते हैं वो कभी भी अमरित नहीं उगल इसके साले दोस्तों आप शुको जुनकाल में एक और बात बता दें कि अब शे अपने जुनकाल में आप एक चीज का और ध्यान रखें कि पेशों को लेकर जो भी फिचुल करची आप किये थे दोस्तों आप उनको बिलकुल भी नहीं दोहराना है जहां पर आपको पेशों के जरूत लगे वास में सोश समझे उन्हें इन्वेस्ट करें कि दोसों, परशा धन की की देवी माемलक्षमी होती है मांलक्षमी कहती है कि जिस परकार तुम खुद की विज़त करते भूंगा जयास्व už तो दोस्तों और अपने जुनकाल में बातों का भी दान रखें हैं कि पेशों की आवश्यक्ता को देखते हुए ही पेशों का निवेस्ट करें ज Kle- 하니까 कभी घागी में पेशें को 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 खर्च बिलकुल ही ना करें दोस्तों दुसरे की जीवन में और आप की जुन में बिलकुल ही फर्क है उनका रावया चाल चल्चलन और आपके चिल चल्चलन पाल का टे磨श कभी बप 모든 देखिये आप हमेशा अपने जुनकाल की जरुद को देखिएगा जिस जिस के आपको जरुद है उन्हें पेशों को लगाई तो दोस्व इस बात का भी ध्यान अपने आने वाले श्वमे में आप रखिएगा इस गुब्रान दोस्व माप शुब बता दें कि अब शे आपको अपने तुनकर उन्हें याद करके पैस्ताना होता है तो दोस्व इस बात का याद रखें कि पिछले श्में जो भी कार्या आपने किया है जिन्हें अभी याद करते हैं तो आपको पैस्तावा होता है तो दोस्वां यह जो बात है इन्हें आप ध्यान में रखें और आने वाले भ जोने को यूहों ही बरवात कर देता है तो दोसों उनकी जोनकाल में उनके उमर्टू पढ़ते हैं लेकिन उनकी आरती सित्थी अच्छी नहीं होती उनका वह कामिया पर उन्हें प्राप्त नहीं होता जो उन्हें मिलना चाहिए तोब अविशे अपने जुनकाल में आप इन बातों का भी ध्यान रखें ये जो शबी बाते हैं ये शबी बात आपके पेशों को इस पेशों से ही जुड़ी होती है जे दोसों इन शबी बातों का गर आप ध्यान रखेंगे तो दोसों हम दावे के शाथ कैश रखते हैं आपकी आपके लिए बहुत यदा अश्वक है पेशों से जुड़ी एक बहुत अच्छा उपाय है जो दोसों नित्य आपको अपने जुनकाल में याद रखना है उपाय करना है जो भी आपके विपरित बधाई हैं जो भी आपके धनलाग भाव में जो भी ग्रह दोस्त खराब है दो दोसों इश्यमंत्रों का भी और शुपाय का भी आप अच्छे तरह के से ध्यान से सुनें तो आई दोस्तों बात करते हीं दोस्तों माँ आप श्यू बता दें कि गरोशें ब्रकार की बिमारी में वुत्तमन होती है जैतों सोगर आपके ब्रहस्पती खराब हो जाए तो पे दाद के जुनकाल में आपका चंद्र खराब हो गया है तो दिल और आख की कमजोरी होती है अगर शुकर खराब है तो त्वाचा दाद खुजली का रोग होता है मंगल अगर खराब हो जाए तो रक्त और पेट शुजमंदी बिमारी नाशूर जीगर ठोड़ा होना बुद् हार दिमागी कोई खराब हो जाना अचानक से चोट दुर गटना आती ये शब राहू के ही चाल होते ही शाति केतु अगर बिगड़ जाए तो रीड जोडों का दर्द गुपतांग के शमिल कोई भी रोग ये शब केतु की कारण होता है तो दोस्तों इंशी बचने के लिए मंगल खराब हो तो दोस्तों कभी भी आप क्रोध ना करें क्रोध से ही मंगल खराब होता है जूट बोलने से आपका बुद्ध खराब होता है बड़ों का शमान नो करने से गुरू खराब हो जाता है पतनी या प्रिस्त्री का शमान नो करने से सुक्र खराब होता है आलश क रहे हैं तो दोस्वों इन बातों का ध्यान रखें भागेगा आपको पूरा पूरा शरपोर्ट मिलेगा सिब आपको इन कुछ चीओं को छोड़ना है और कुछ कारियों को अपनाना है तो दोस्वों आप पीछे करके भी उनुश्वी बातों को देख सकते हैं कि कौन से चीज सूर के लिए खराब है और कौन चीजी सूर के लिए अच्छा चीज है तो दोस्वों उम्मीद करते हैं कि आज का यह वीडियो आप शुभी को बहुत अच्छा लगा होगा बहुत यह अच्छी जनकारे आपको मिली होगी तो दोस्वों वीडियो को लाइक जरूर किजेग अच्छी जनकारे के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद आपका दिन शुभर है